तो हेलो दोस्तों, आज काफ़ी दिन बाद हम लोग फिर से आ गए अपनी नई वीडियो लेके, जिसको हमने तीन महीने बाद शूट कर रहे हैं। तीन महीने में बहुत ही ज़्यादा बिजी चल रहा था। तीन ही आप सोच सकते हैं, चार महीने चार महीने में बहुत ज़्यादा बिजी चल रहा था। फिर भी आप सभी ने इतना सपोर्ट दिया है। मेरी जो पुरानी वीडियो थी उस पर इतने सारे व्यूज़ दिए हैं कि मत पूछिए, मतलब पूछने लायक भी नहीं। आप जाके उसको देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी वीडियो बनाई थी, काफ़ी लोगों ने सपोर्ट किया है, जिसकी वजह से मेरा चैनल इतने दिन में भी ग्रो हुआ है और मेरे को मजबूर कर दिया है कि मैं वीडियो डालूँ। तो मैं आज आपके लिए नई वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें आप सभी को बताऊँगा कि आप कम से सबसे सस्ता bed आपको मिल सकता है। उस सस्ता bed खाली एक से पाँच साल के लिए होगा, अगर ज़्यादा साल के लिए चाहिए तो वो हिल जाएगा, डुल जाएगा।
ये जितने भी bed मैं बताने वाला है खाली रात को सोने के लिए कुश्ती करने वाले नहीं है, जिनका समझ है समझ है। फिर भी मैं आप सभी को बता देता हूँ, ये bed उतने भी कमज़ोर नहीं होते हैं, फिर भी ये भूसे बोर्ड से बने होते हैं, इसलिए इनकी लाइफ काफ़ी कम होती है, पर ये मिलते बहुत सस्ते हैं और ये कम से कम आपसे एक से पाँच साल आराम चलेंगे, उसके बाद भी आप इनको चला सकते हैं, थोड़ा मोड़ा मिस्त्री से रिपेयरिंग और जो भी करा के इनको थोड़ा देर और चलवा सकते हैं।
तो हेलो दोस्तों, हम लोग आ गए अपने मोबाइल स्क्रीन पे और हम लोग देखने वाले हैं कि ऐसे पाँच या छः bed जो लो प्राइस हैं और इसमें एक bed जो है लकड़ी का भी है और सारे इंजीनियर वुड है। अगर आपको नहीं पता इंजीनियर वुड क्या है तो इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए आपको सबसे चीपेस्ट bed मैं ऑनलाइन दिखाने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग चले जाते हैं अपनी लिस्ट पे जो मैंने बनाई है। ये मैंने छः bed की लिस्ट बनाई है, इसमें से सबसे नंबर वन पे जो bed है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो इस पर क्लिक कर तो ये आगे हम लोग अपनी सबसे पहली bed के ऊपर। तो यह एक सागौन शीशम वुड लकड़ी का बना हुआ bed है। आ, bed नहीं, इसको दीवान कहते हैं वैसे तो। पहले इसका चित्र देख लीजिए कि ये किस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये प्योर जो है पूरा का पूरा लकड़ी का बना हुआ है। यहाँ पे आप हाइट देख सकते हैं इसकी क्या क्या है, कैसे कैसे है। यहाँ पे आप देखते हैं एट्टी एट्टी नाइन सेंटीमीटर है और इसकी जो टोटल हाइट है टू पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। अगर आपने सेंटीमीटर और मीटर वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके वो भी देख सकते हैं, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं, इसमें शीशम की लकड़ी का ज़्यादातर प्रयोग किया गया है। ये टोटल हो गया लास्ट। अब हम लोग इसकी साइज़ का देखते हैं, इसकी साइज़ क्या है। इसकी जो प्राइस है वो सोलह हज़ार रुपये है। ये थोड़ा सा महंगा है मैं मानता हूँ, पर मेरे पास और भी bed है जो इससे भी सस्ते हैं, क्योंकि ये लकड़ी का bed है इसलिए महंगा है। तो मैं इससे सस्ते वाले भी bed आपको दिखाने वाला हूँ। तो फिर रंग जो है सागौन, अच्छा रंग इनका सागौन कलर का है, वैसे लकड़ी शीशम की लगेंगे। और इसका इस वही मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसकी हाइट लिखी गई है वही छः बाई लगभग छः बाई छः रहता है। तो वही इसका कुछ हाइट यहाँ पे देख सकते हैं आप। सबसे लास्ट में या इस जगह पे लिखा हुआ है अठहत्तर बाई बहत्तर इंच, मतलब ये अठहत्तर जो होगी इसकी लंबाई होगी और बहत्तर इसकी बारह छंग बहत्तर होता है, तो छः फीट इसकी चौड़ाई रहेगी और अठहत्तर इंच इसकी हाइट रहेगी, मतलब लेटने वाला अठहत्तर रहेगा और चौड़ाई ये रहेगी। तो ये कुछ रहा इस bed की। देखिए ये bed तो काफ़ी मजबूत रहेगा अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो अच्छा रहेगा। अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि ये जो है शीशम का bed वैसे भी आजकल नहीं मिलता, शीशम की लकड़ी नहीं मिलती, तो आप ये मंगा लेंगे तो समझ लीजिए आप स्वर्ग में पहुंच जाएंगे। <laughs> सॉरी मजाक करता है, ऐसा तो नहीं है, पर ये bed ये है कि आपकी लाइफ तो निकाल ही देगा, इतना मजबूत रहेगा। अब हम चले जाते हैं सेकंड, जो अपने पास दूसरा जो bed है उसके ऊपर चले जाते हैं। तो ये देखिए आपका जो दूसरा bed है उसके बारे में, तो यहाँ पे देखिए ये जो bed है ये देखिए इंजीनियर वुड बना है। अब इंजीनियर वुड जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूं, ये जो इंजीनियर वुड है एक तरीके का भूसा बोर्ड होता है और इसे हाई टेम्परेचर पे दबाया जाता है जिससे कि ये ठोस हो जाता है। तो यह बनता है, ये सारा का सारा आप देख सकते हैं इंजीनियर वुड से बना है। तो देखिए इसकी लाइफ देखिए यहाँ पे लिखा भी है थ्री थ्री ईयर वारंटी, मतलब ये लोग पाँच ही साल की वारंटी देते हैं क्योंकि इनको ही पता है कि पाँच साल बाद ये ख़राब हो जाना है। तो लगभग आपको पाँच से छः साल, और अगर इसमें आपने थोड़ी बहुत रिपेयरिंग करा दी तो ये थोड़े और साल चल सकता है। और भी इसमें रहता है कि दीमक नहीं लगता, काफ़ी इसमें फ़ायदा होता है। तो जो इस bed का प्राइस है वो लगभग आपको जिसमें बारह हज़ार दिखा रहा है, बारह हज़ार तीन सौ निन्यानवे, पर वैसे आप अगर आप देखेंगे तो ये सबसे सस्ता नहीं कहा जाएगा, इससे भी सस्ता मेरे पास bed है। पर फ़िलहाल ये आपको छः बाई छः का ये भी एक bed है जो कि आपको इंजीनियर वुड जो रहता है उसके साल से, और इसमें आपको थ्री साल की वारंटी मिलती है। अगर आपको यह bed अच्छा लगता है यूज़ एंड थ्रो, मतलब ये साल भर या हमेशा के लिए नहीं चलेगा, ये खाली आपको यूज़ करना है। और जैसे आपको घर शिफ्ट करते हैं, अगर नए घर में जाते हैं तो एक नया bed चाहिए, तो उसके लिए इसको, इस bed को आप हर जगह पे इधर उधर नहीं कर सकते हैं कि मान लीजिए आज आपने यहाँ रखा कल वहाँ, तो आप नहीं कर सकते हैं। तीसरा bed है जो कि ये भी इंजीनियर वुड से ही बना है, इसमें भी लकड़ी का प्रयोग नहीं किया गया और इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार है। ये भी इंजीनियर वुड है, ये भी छः बाई चार का है। इसकी प्राइस आपको जो आपने देखा है सेकंड नंबर पे उससे थोड़ी कम है, ये आपको ग्यारह हज़ार छः सौ पंद्रह का मिल रहा है, वो आपको लगभग साढ़े बारह हज़ार का पड़ रहा है। तो, तो ये आप खरीद सकते हैं। ये भी, इसमें भी आपको तीन साल की वारंटी मिलेगी, हर में आपको तीन साल की वारंटी मिलेगी। यह एक लोहे का, यह एक लोहे का, जिसे आपको लोहे का एक पत्ती रहती है उसके बनाया हुआ bed है जो कि आपको काफ़ी सस्ता पड़ेगा। ये आप ले सकते हैं अगर आप सिंगल हैं। ये आपको सात हज़ार दो सौ सत्तर रुपये का पड़ेगा, पर इसमें आप कुछ भी रख नहीं सकते। इसके आप कुछ इमेज देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार है। ये काफ़ी मजबूत रहेगा। इसको आपको यहाँ पे आपको नट बोल्ट दिखाया, पेज दिखाई दे रहा है। ये पहले असेंबल्ड होता है, यहाँ से कसा जाता है, तो उस तरीके से कुछ आपका रहेगा। इसका जो साइज़ रहेगा ये भी छोटा है, मतलब ये आपको छः बाई तीन वाला bed है। फ़िलहाल हम लोग इसका साइज़ देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पे इसमें एक मिनट, इसका साइज़ लगभग इक्यानवे सेंटीमीटर है। फ़िलहाल इसमें एक साल की वारंटी मिल रही है। इसमें क्या लोहे में वैसे भी क्या ख़राब होता है लोहा। अब हम लोग आ गए हैं अपने प्रीमियम bed पे। ये एक प्रीमियम क्वालिटी का bed है जो कि ये पूरा का पूरा शीशम की लकड़ी से बना होता है। शीशम की लकड़ी का bed आजकल मिलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, तो इसकी प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा महँगी है। पहले तो इसका आप फिनिशिंग देख लीजिए कैसा bed रहता है, काफ़ी अच्छा देखने में लगेगा। इसमें खाली जो प्लाई दी जाती है वो एमडीएफ की दी जाती है, बाकी पूरा का पूरा bed आपको लकड़ी का बना होता है। यहाँ पे अगर नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आप सब देख सकते हैं डुअल bed जो है उसकी जो प्राइस है वो चौबीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार है, सॉरी सत्ताईस हज़ार रुपये है, सत्ताईस पाँच सौ है। उससे भी अगर आप ऊपर जाते हैं तो वो, वो भी इसमें ऑप्शन अवेलेबल है। ये लगभग आपको छः बाई छः कराएगा जिसकी प्राइस लगभग साढ़े सत्ताईस हज़ार है। तो आपको अगर ये अच्छा लगे तो आप मंगा सकते हैं। फ़िलहाल मैं बता दूँ यह bed अन्य bed से काफ़ी अच्छा रहेगा। यहाँ पे आपको आप सब आप सभी लोग अब सबसे लास्ट और सबसे सस्ता bed के लिए तैयार हैं। इसके लिए थोड़ा तो मेरे वीडियो पर लाइक और शेयर तो बनता है। ये सबसे सस्ता मैं कहूँगा, इससे सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा। पर ये भी एक इंजीनियर वुड का ही है, लकड़ी का bed नहीं, क्योंकि इतना सस्ता आपको लकड़ी का नहीं मिलेगा। फ़िलहाल हम लोग चले जाते हैं उस लिंक पे, जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आ, या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। आप कोई भी bed आराम से खरीद सकते हैं। तो ये सबसे सस्ता bed है। आप पहले तो इसको देख लीजिए, ये कुछ इस प्रकार है, इसमें देख सकते हैं आप। इसमें इतना जो बॉक्स रहता है वो बॉक्स का इतना इसमें नहीं दिया गया है। इसमें भी आपको लगभग इसमें आपको तीन साल की वारंटी मिल जाती है लगभग। और यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो इसका प्राइस देखिए आठ हज़ार छः सौ निन्यानवे, ये मतलब आपको मैं कहता हूँ नौ हज़ार का पूरा पड़ेगा। और इसकी साइज़ आपको दिखा देता हूँ, साइज़ इसकी है पचहत्तर बाई साठ की, वही मतलब छः बाई छः लगभग आप कह सकते हैं इस bed का, जो कि काफ़ी अच्छा है। और मैं कहूँगा अगर आपको यूज़ एंड थ्रो या फिर इतना खास कोई ख़ास यूज़ नहीं है तो आप ये मंगा सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहेगा। पर मैं पहले बता दूँ ये स, ये bed इंजीनियर वुड से, लकड़ी से नहीं बना है, ये मैं पहले ही आप सभी को बता दूँ। लकड़ी वाले खाली दो ही bed मैंने दिखाए हैं जो कि सबसे नंबर वन पे है और आपका चौथे नंबर पे जो लिंक है उस पे है। वो दोनों आपको लकड़ी के हैं, शीशम के लकड़ी के bed हैं, आप जाके उनको खरीद सकते हैं। वरना फिर अगर आपको सबसे सस्ता चाहिए तो आप यही खरीद सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा यह bed.
इन सभी bed में से कोई ना कोई bed पसंद आ जाएगा। ये सारे के सारे bed जो हैं काफ़ी कम रुपए में है। वैसे तो देखा जाए तो जो लकड़ी वाला bed है वो काफ़ी महंगा पड़ेगा आपको, पर जितने भी इंजीनियर वुड वाले bed हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ते पड़ेंगे और लगभग पाँच से छः साल आराम से चल जाएंगे। उनके बाद कोई दिक्कत आती है तो आप कारपेंटर से एक बार रिपेयरिंग कर कुछ काफ़ी समय तक चला सकते हैं। बाकी अगर घर को आपको शिफ्ट करना है या पाँच साल आपको रहना है तो उसके लिए आपके लिए सबसे बेस्ट bed है ये सभी के सारे।